માં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિત્વ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને વાતો કરીએ છીએ અંતરંગ. આજે એક એવું વ્યક્તિત્વ કે જે બોલે છે ઓછું, પણ બોલે છે તો કંઈક અર્થસભર બોલે છે, બાકી ચૂપ રહેવાનું પસંદ કરે છે અને પ્રયત્ન એવો કરે છે કે જે લોકો બહુ બોલતા નથી તેવા લોકોની વાતો લઈને જ એમના શબ્દોમાંથી નવી નવી દિશાઓનું ક્યાંક સૂચન મળતું રહે છે. हमारे साथ हाजिर है Dr. Anil Gupta. गुप्ता जी, आपका स्वागत है कार्यक्रम में। गुप्ता जी, एक बात ये आती है, क्यों करते हो ये सब? किसी की बात समाज तक पहुंचाते हो, गुप्ता जी को क्या फायदा?
आ, मैं कहूँगा कि इसके अंदर एक सुख है, ऐसा सुख जो वही लोग महसूस कर सकते हैं जिन्होंने समाज में बूंद बूंद से सागर भरा है, जिनको लगता है कि भाई जीने को तो चींटी भी जी जाती है, गिलहरी भी जी जाती है, चिड़िया भी जी रही है, सब लोग जी रहे हैं, लेकिन वो जीवन जिससे कुछ बदले, वो जीवन जिससे किसी दूसरे की दिक्कत कम हो। हमारा एक बड़ा सुंदर शब्द है संवेदना। संवेदना का मतलब है सम माने बराबर, वेदना माने दर्द।
यहां एक बात पूछने को जी करता है, संवेदना, क्या कुछ ऐसी बात हुई थी, क्या कुछ ऐसी घटना हुई थी Anil Gupta के जीवन में जब से ये संवेदना कुछ और बढ़ गई कि कहीं लगा कि, क्योंकि बात ये है कि आ, कई बार चोट खाने से कई बार होता है कि कुछ नई दिशा मिलती है। क्या ऐसा कुछ कोई हादसा हुआ था बचपन में या कोई ऐसी समझदारी के वक्त कि अरे यार मेरे साथ नहीं हो पाया, मैं दुनिया के लिए कुछ करूंगा?
आ, कई बातों का प्रभाव पड़ा। मेरे जो बाबा थे, यानी कि दादाजी, वो वानप्रस्थी थे। आर्य विरक्त वानप्रस्थ आश्रम में ज्वालापुर में जो हरिद्वार के पास रहते थे, बहुत साल, चालीस साल रहे।
हम्म।
हम गर्मियों में जाते थे उनके पास
हम्म।
और पचास रुपये का मनी ऑर्डर जाता था उनको मेरे पिताजी से। जब मैंने तक कमाना शुरू किया तो मैं सौ रुपये का भेजता था। अब पचास रुपये में वो अपनी ज़िंदगी चलाते थे और गुरुकुल के कुछ बच्चों को पढ़ाते थे साथ में, और बाकी लोग सब आश्रम में पूजा करते थे, भक्ति करते, ध्यान लगाते थे। वो सुबह जाएंगे, सब जितने बुजुर्ग हैं उनसे पूछ लेंगे क्या काम है तुम्हारा, आज दिन का काम बता दो। किसी को कुछ दवाई मंगवानी है, किसी को चिट्ठी लिखनी है, किसी को कुछ करना है, सबके काम की चिट्ठी की लिस्ट बनाई, जाएंगे, हर एक का काम पूरा किया, शाम को सबके काम निपटा कर, और वो बोलते थे मेरी आराधना हुई, बड़ी अच्छी हुई आज। तो सेवा रोज़ करना और सेवा से ही अपने ध्यान को लगाना और उससे जीवन को एक सन्मार्ग पर चलाना, ये संस्कार तो बचपन से मिला।
फिर मैं काफ़ी सारे अध्ययन किए हमने। 1980 में एक बार ये अध्ययन कर रहे थे महेंद्रगढ़ ज़िले में। उससे पहले बैंक में था पाँच साल, तो बैंक के अंदर भी मैंने देखा कि कुछ गांव ऐसे थे जो बहुत नज़दीक थे शहर के। अमरोहा गांव में था उत्तर प्रदेश में, ढाई किलोमीटर दूर एक गांव था हुसैनपुरा, हरिजन लोग थे वहाँ, माली लोग थे, लेकिन भौतिक अंतर तो कम था, ढाई किलोमीटर था, लेकिन आर्थिक अंतर बहुत था। किसी बैंक ने वहाँ के किसी छोटे से मजदूर को, कारीगर को कभी कोई कर्जा नहीं दिया। तो मैंने कहा ये कैसे हुआ भाई? बोले सब क्या करें, हमारे पास ज़मीनें भी बहुत कम हैं, दूसरों की ज़मीनों पर खेती करते हैं, बटाई पर, आधे काम पर मेहनत करते हैं, तो इसलिए हमको मिलती रहती है मेहनत की, तो उसकी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पैसा नहीं मिलता है तो काफ़ी सारा तो हम कर्जा लेके उसी को निपटाने में चला जाता है हमारी मेहनत का असर। तो मैंने कहा नहीं यार ऐसी क्या बात है, हम लोग करेंगे। उस समय फिर इमरजेंसी का हो गया टाइम, सन पचहत्तर की बात है।
हम्म हम्म हम्म।
तो उस समय कई लोग आते थे, अधिकारी लोग बैंक में, प्रोफेसर साहब आप, उस समय तो प्रोफेसर नहीं था Anil Gupta, आपको जो है ना इन लोगों को लोन देना पड़ेगा। तो मैंने कहा भाई लोन तो मैं अपनी मर्जी से देता हूँ और उनको देता हूँ जिनको ज़रूरत है और उनके घर पर जाके देता हूँ, तो इसलिए आप तो नहीं कह सकते मुझे देने के लिए, करूँगा तो मैं अपनी मर्ज़ी की। हाँ कोई कह दे ऐसा व्यक्ति जिसका हमारे प्रभाव क्षेत्र में पड़ता हो और जिसको कभी चक्कर काटना पड़ा हो, एक पैसा खर्च करना पड़ा हो, चाय नहीं पीता हूँ किसी के घर जाकर, तो तो फिर आप मेरे पास गलती निकाल सकते हो, आप मेरे पर दबाव नहीं डाल सकते। अब वो ज़माना बड़ा तकलीफ़ वाला था, लेकिन मैंने तय कर रखा था कि मैं कभी दबाव में नहीं आने वाला किसी के भी, कोई भी कैसी ताकत हो।
आ, ये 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 बात करेंगे, बैंकर में से मास्टर कहाँ से बन गए? पैसे गिनते गिनते <laughs> थोड़ी ये बात कहाँ से आ गई?
बैंक से फिर
क्योंकि ये छोड़ने वाली बात तो नहीं थी बैंकर वाली।
हाँ, बहुत तनख्वाह मिलती थी उस ज़माने में, और सबसे ज़्यादा तनख्वाह उस ज़माने में, तो पचहत्तर के साल में
हम्म। और भले पैसा हमारा हो कि ना हो, लेकिन हमारे हाथ से देते थे तो एक रिस्पेक्ट भी रहता था।
था, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन बहुत काम किया और बहुत आनंद के साथ काम किया उस समय। फिर मैं तीन साल के लिए दिल्ली में एक इंस्टीट्यूशन है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, वहाँ आ गया ग्रामीण विकास के ऊपर कुछ अध्ययन करने के लिए। और उसके बाद मुझे लगा कि मेरा काम खाली सीखना नहीं है, सिखाना भी है। सीखना शायद आसान है, सिखाना मुश्किल है, तो मुश्किल काम करेंगे। और फिर मैं यहाँ IIM में आ गया उन्नीस सौ इक्यासी में, तो तीस साल से, तो तीस इकतीस साल से यहाँ पर हूँ। खूब आनंद के साथ बच्चों को पढ़ाया, बच्चों से सीखा, आगे गए। लेकिन एक बात जो मुझे कहनी चाहिए कि सन पचासी में मैं बांग्लादेश गया एक साल के लिए। बांग्लादेश में गरीबी बहुत है, हमारे देश के मुकाबले में साठ परसेंट वहाँ पर लोग, प्रतिशत लोग भूमिहीन। तो वहाँ पर बहुत सारा काम किया, लोगों से सीखा, बहुत सारी सूझबूझ मिली वहाँ पर, इनोवेशन मिली, टेक्नोलॉजी मिली। इतने कम साधन में कोई इतने अच्छा काम कर खेती कर सकता है, अपनी सब्जियाँ उगा सकता है, ताजुब हुआ। ऐसे ही एक बार ही वो शकरकंदी होती है, एक बहन से बात कर रहे टंगाइल के अंदर, तो वो क्या कर रही थी, शकरकंदी के अंदर बेल होती है उसकी, काट काट के लोग लगाते हैं और हर उसके गांठ पर दो तीन जड़ें आती हैं, वो शकरकंदी बढ़ जाती हैं, बन जाती हैं बाद में। तो हम देख रहे थे वो जड़ों को दूर कर रही है। तो हमने कहा बहन, अपने साइंटिस्ट साथ में मैंने उनसे पूछा भाई तुम जानते हो ये क्यों कर रही है? बोले साहब हमें तो मालूम नहीं। तो मैंने कहा मुझे भी नहीं मालूम, तो चलो पूछते हैं। तो पूछा तो बहन बोली देखो ऐसा है कि अगर मैं सारी जड़ों को छोड़ दूंगी तो जो शकरकंदी बनेगी वो लंबी बनेगी, क्योंकि एक दूसरे से मुकाबला होगा उसका, और उसकी खाल जो है वो पतली होगी। जब मैं शहर में बेचने जाती हूँ ना तो ग्राहक को चाहिए गोल गोल, और अगर मान लो नहीं बिकी है, मुझे वापस लानी है तो ज़्यादा दिन तक चलेगी कब? जब उसकी खाल मोटी होगी।
मोटी होगी।
तो इसलिए मैं सिर्फ एक दो जड़ छोड़ती हूँ, मेरी शकरकंदी गोल हो जाती है, मोटी की खाल हो जाती है, ज़्यादा दिन तक रहती है, अच्छा दाम मिलता है। अरे भाई बात सुनो, कस्टमर को क्या कहना है, क्या चाहिए, उसके हिसाब से वो शोध करके अपनी तकनीक बना रही है। ये काम कौन से कॉलेज में सिखाया गया है भाई, पता चले मुझे। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ में सिखाते हैं क्या, कृषि महाविश्वविद्यालय में या कॉलेज में? तो लोगों से सीखने की जो बात समझ में आई,
इनोवेशन, इनोवेशन की बात जो सीखने मिली वो बांग्लादेश से शुरुआत हुई। बात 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 यहां रोकेंगे, वक्त हुए छोटे से વિરામ का।
तो शुरुआत तो पहले हो चुकी थी, लेकिन वहाँ पर पता, हाँ
દર્શક મિત્રો, સમય થયો છે વિરામનો. પ્રોફેસર અનિલ ગુપ્તા સાથેની ઘણી બધી રસપ્રદ વાતો બીજા તબક્કામાં. વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. गुप्ता जी, आपने कहा कि लाल टमाटर जो कि कोल्ड स्टोरेज नहीं था फिर भी लंबे अरसे तक रहता था, तो क्या ये कह सकते हैं हम कि इनोवेशन अभाव में से ज़्यादा प्रेरित होता है, जन्म लेता है?
कई कारण हैं। एक कारण है अभाव, दूसरा कारण है कुछ नया करने की इच्छा। सब लोग एक तरफ चल रहे हैं, जो नवसर्जक किसान होता है वो कहता है मुझे तो उस दिशा में चलना है। अभी हम थोड़े दिन पहले जा रहे थे, सुरेंद्र नगर से गुजर रहे थे, गाड़ी में बैठे थे, अचानक एक खेत में मैंने कहा रोको गाड़ी को, थोड़े दिन की बात है, एक साल की बात है, रोका। मैंने कहा वो, वो मेरे साथ रमेश था, बोला भाई क्या देखा प्रोफेसर क्या हो गया? मैंने कहा देखो सामने खेत में सुआ लगा हुआ है, सुआ होता ना, तो ये पूछते हैं यार क्यों लगाया कपास के खेत में इसने? तो थोड़ी देर इंतज़ार करते रहे, किसान तो था नहीं, कोई और लोग आए उनको भी नहीं मालूम था। मैंने कहा नहीं थोड़ी देर रुकेंगे, इंतज़ार करेंगे। तो फिर बाद में किसान आए, मतलब पता चला, बोले साहब इससे क्या है, इसके लगाने से कीड़े का प्रकोप कम हो जाता है,
ओके, हाउ?
इसकी खुशबू से। हमने कहा अच्छा भाई ऐसा करते हैं, हम लैब में आए, हमारे पास सृष्टि में एक लैब है संस्था के अंदर, एक मधुकर भाई हैं, एक ट्रस्ट था बम्बई में, उन्होंने हमें दान में दिया कुछ पैसा जिससे लैब बनी दस पंद्रह साल पहले।
और पता चला कि अगर सुए का रस भी हम छिड़क देंगे तो कीड़ा नहीं लगता। अरे भाई बड़ी बड़ी दवाइयाँ आप खरीद रहे हो, महंगी महंगी जहरीली, जिससे ज़मीन भी ख़राब हो रही है, पर्यावरण भी नष्ट हो रहा है, हमारे शरीर पर जो मजदूर है जिस पर उसको छींटा पड़ता है उसके उसके शरीर को भी नुकसान हो रहा है। ये तो बड़ा अच्छा तरीका बता दिया उन्होंने। कच्छ में एक बार हम शोध यात्रा कर रहे थे, हर छः महीने में हम लोग चलते हैं देश के अलग अलग हिस्सों में। तो अभी तक हम तीस शोध यात्राएँ कर चुके हैं। तीसरी शोध यात्रा मणिपुर में थी। तो कच्छ में एक बार शोध यात्रा कर रहे थे, एक किसान मेरी बात सुनता रहा, भाई कीड़े के बिना, कीड़ों को कैसे रोकना है बिना दवाई के। थोड़ी देर बाद बोला, प्रोफेसर साहब हमारे को आपकी बात समझ में आ गई। मैंने कहा क्या समझ में आई बात? बोला साहब आप यही तो कह रहे हो ना कि जिन पौधों को जानवर नहीं खाते वो सब दवाई के पौधे हैं। मुझे आधा घंटा लगा जिस बात को कहने में, उस भाई ने एक लाइन में वो सॉरी गागर में सागर भर दिया।
समरी दे दी।
पौधे कीड़ों क्यों नहीं खाते, जानवर क्यों नहीं खाते पौधों को? कड़वे हैं, कड़वे हैं तो भाई और हमें कीड़ा रोक, कीड़ा की मार रोकने के लिए क्या चाहिए? कड़वाहट।
बात ये आती है, बात ये आती है कि एक ऐसी बात जो Anil Gupta को समझ में आती है, एक ऐसी बात जो एक सामान्य किसान को समझ में आती है, तो ऐसी छोटी सामान्य बातें हमारे बड़े-बड़े अपने आप को हितरक्षक, लोक हितरक्षक कहने वाले राजनेताओं, हृदय सम्राट राजनेताओं के दिमाग में क्यों नहीं आता और ये क्यों पॉलिसी नहीं बनती, या तो आप उनसे डायलॉग क्यों नहीं करते?
तो बाजार से क्यों खरीदेंगे कड़वाहट?
Just you want to start your, आपको कंटिन्यू करना है आपका एनजीओ, बस वही आपका मकसद है
ऐसा है कि
कि उनका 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 उनकी मंशा नहीं है ये सब करने की।
ऐसा है कि पिछले सालों में हमने बहुत सारी जानकारी गुजराती भाषा में, हिंदी में, तमिल में, इंग्लिश में इकट्ठी की। दस हज़ार के करीबन अनुभव वेबसाइट पर डाल दिया। अब तो गांव-गांव में इंटरनेट पहुंच रहा है, केबल टीवी है। तो अगर कोई कहे कि भाई ये जानकारी कैसे पहुंचेगी, हमारे पास तो साधन नहीं है ना पहुंचाने के, लेकिन साधन डाल दिए कि भाई किसको पहुंचना है।
मेरा सवाल यही है कि अगर Anil Gupta कोई ऐसे तो इंसान नहीं है जो जिनको मैं पहली बार टीवी के सामने पेश कर रहा हूं, इसी Dr. Anil Gupta के बारे में कई बार लोगों ने पढ़ा है, तो क्या ये बात राजनेताओं तक जो जिनके पास सोर्सेस रिसोर्सेस सब कुछ है, तो उन्होंने आप आज तक आपका संपर्क नहीं किया, या तो फिर आप भी उनके पास नहीं गए क्या? कि आपको भी आप, आप, आप भी एक कटघरे में खड़े कि आपके पास इतनी सारी चीज है, आपको वहां जाना चाहिए।
एक अनुभव, एक, एक अनुभव बताता हूँ। एक बार हमने कपास के अंदर जो ऐसी जानकारियाँ जिनसे हम कीटनाशन कर सकते हैं बिना दवाई के, इसकी लिस्ट बनाई।
उस समय ये समस्या शुरू हुई थी बीटी में भी कि भाई कीड़ा आ सकता है, तो हम मुख्यमंत्री जी से बात की। वो एक उदाहरण है कि जब ढाई दिन के अंदर उन्होंने पूरे स्टेट के अंदर वो कागज़ को घुमा दिया कि भाई ये अनुभव है, किसानों को बता दो, उनके काम आएंगे, वो इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन एक बार खाना खा लो तो पेट तो हमेशा के लिए भरा नहीं रहता भाई, खाना तो बार बार खाना पड़ता है, वो तो बात नहीं हो पाई। लेकिन एक बार तो हुआ ये काम। एक बार उसके बाद अगर हम देखो, ऐसा है कि जो तंत्र है हमारा आर्थिक तंत्र, जो कंपनियां बड़ी बड़ी दवाइयाँ बेचती हैं, अब उनको अगर इतनी चिंता होती कि हमारे जल का प्रदूषण फैल, फैल रहा है, भूमि के अंदर सूक्ष्म जीवाणु खत्म हो रहे हैं, हमारे अंदर कैंसर और जाने कितनी कितनी बीमारियां आ रही हैं।
उसके बाद क्या?
आपको मालूम है हर साल हम सात्विक का पारंपरिक खाद्य उत्सव करते हैं, करीबन चालीस पैंतालीस हज़ार लोग आते हैं, किसान भी होते हैं वहाँ पर, किसानों से खरीद के लेके जाते हैं जैविक अनाज, जैविक खाना, जैविक चीज़ें, और नई नई पुरानी वानगियाँ जो हैं उनको भी सीख के जाते हैं। तो ऐसा नहीं कि हम लोग प्रयास करने रहे लोगों को पास पहुँचाने का, लेकिन इतने सालों में एक जगह भी नहीं मिल पाई हमको तो जहाँ पर हम लगातार साल साल लोग खरीद सकें किसानों की जानकारी।
हैव यू डिमांडेड?
बिल्कुल निश्चित निश्चित। हम तो ये कहते हैं कि हर स्कूल में, हर किताब में, हर टेक्स्ट बुक में, हर क्लास के हर टेक्स्ट बुक में एक सबक तो होना चाहिए ऐसे व्यक्ति के बारे में जिसने अपनी सूझबूझ से कुछ किया। अब कितने लोग जानते हैं भांजी भाई माथुकिया जो हैं विसावदार के, वो पढ़े नहीं है चार चौथी क्लास से आगे, लेकिन उनको पेटेंट मिला अमेरिका के अंदर,
चौथी क्लास पढ़ा नहीं है लेकिन वो मिनिस्टर बन सकता है,
और अमेरिका में पेटेंट मिला है इनको, लेकिन मिनिस्टर तो बन सकते हैं।
लेकिन वो मिनिस्टर बन सकता है, उनके बारे में पांच साल तक बातें भी हो सकती है।
लेकिन ऐसे लोगों के बारे में कितनी क्लासरूम में, कितनी कक्षाओं में लोगों को पता, बच्चों को पता चला। हमारे राष्ट्रीय पुरस्कार जितने लोगों को मिले National Innovation Foundation से, Honey Bee Network के माध्यम से, उसमें गुजरात का हिस्सा सबसे ज़्यादा है। क्यों? इसलिए नहीं कि गुजरात में ज़्यादा लोग हैं, मैं मानता हूँ होंगे, लेकिन गुजरात में ज़्यादा लोगों को ढूंढ पाए तो निश्चय ही उनको मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, मेरिट पे मिलता है। अगर इन लोगों से मुख्यमंत्री महीने में एक बार मिले, मैंने लिखा था इस बारे में कि भाई ऐसे अध्यापक जो स्वस्फूर्त हैं, जो बच्चों को अपने मन से पढ़ाते हैं, ऐसे किसान जिन्होंने समस्याओं को बड़ा अच्छा हल किया है, ऐसे कारीगर जिन्होंने अपनी सूझबूझ से कुछ नया बनाया है, ऐसे मैकेनिक जिन्होंने बड़े बढ़िया मशीन बनाई है, ऐसे लोगों से मिलने के लिए एक दोपहर का खाना या एक शाम का खाना नहीं करना चाहिए। और ये बात मैं हर मुख्यमंत्री के लिए कह रहा हूँ, हर नेता के लिए कह रहा हूँ, किसी भी विशेष के आप मंत्री हैं, आप शिक्षा मंत्री हैं, तो आपको हफ्ते में एक दिन या दो घंटे तो ऐसे अध्यापकों के साथ लगाने ही चाहिए जिन्होंने वो सब उद्देश्य प्राप्त कर लिए शिक्षा नीति के जिनके लिए आप परेशान हैं, लेकिन आपसे नहीं हो पा रहा है, उन्होंने कर लिया काम।
ये अभी तक नहीं हो पाया, मैं सच कहूँ बात, ना तो राज्य स्तर पर ना तो केंद्रीय स्तर पर। लेकिन हमारे राष्ट्रपति जो हैं उनसे हम मिले थे अभी थोड़े दिन पहले, उन्होंने अभी 40 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के वाइस चांसलर के सामने चार बातें मानी। पहली बात कि जहाँ भी वो जाएंगे, जिस यूनिवर्सिटी के अभी कन्वोकेशन में जाएंगे, वहाँ जो इंस्पायर्ड टीचर्स हैं, प्रेरणाप्रद अध्यापक जो हैं, उनसे अलग से मिलेंगे, हर जगह पर जाएंगे।
ओके ओके ओके,
दूसरी बात, जहाँ वो जाएंगे वहाँ एक प्रदर्शनी लगाएगा NIF, National Innovation Foundation, नई नई सूझबूझ की उस क्षेत्र की। तीसरी बात, उन इनोवेटर से, उन वहाँ के जो क्षेत्रीय नवसर्जक हैं उनसे मिलेंगे। चौथी बात उन्होंने कहा कि भाई हर कॉलेज में एक नेशनल इनोवेशन क्लब होना चाहिए, सूझबूझ का एक क्लब होना चाहिए, जो ढूंढने का काम, फैलाने का काम, समझने का काम, कौन सी समस्या हल नहीं, उन समस्याओं को समझने का काम, और चौथा सम्मान देने का काम कि जिन्होंने कुछ अच्छा कर लिया उनको कॉलेज में बुलाओ, सम्मान करो उनका, इसमें कोई पैसा नहीं लगता है, मिलना चाहिए।
एप्रिसिएशन मिलना चाहिए।
तो ऐसे चार उद्देश्यों के साथ इनोवेशन क्लब बनेंगे। तो मेरा कहने का तात्पर्य, और फिर क्या बात कि हमारे जो अच्छे विद्यार्थी, जैसे आईआईटी गांधीनगर है, पीआरएल है, बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं गुजरात के अंदर, बड़े अच्छा काम कर रही हैं, उनके विद्यार्थी अगर एक एक सबक बनाएं पढ़ाई के लिए, बच्चों के लिए, मैथ में सवालों को समझाने के लिए, विज्ञान को समझाने के लिए, और उसको गुजराती भाषा में हम बच्चों तक पहुंचा दें मुफ्त के अंदर, तो मुझे लगता है कि जहां पर अध्यापक नहीं पहुंच पा रहे हैं या अध्यापक अपना काम निष्ठा से नहीं कर पा रहे किसी कारण से भी, वहां वो बच्चा अपने आप कंटेंट से पढ़ लेगा।
वहां वो स्टूडेंट यहां अगेन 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 रोकूंगा, वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, अंतिम पड़ाव है ये। દર્શક મિત્રો, છેલ્લા તબક્કાની વાતો એક નાનકડા વિરામ બાદ. વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. Dr. Anil Gupta, ડॉक्टर बराबर है ना गुप्ता साहब? एक बात, एक मिशन गुप्ता जी ने लिए थे। गुप्ता जी से इस 15 17 20 मिनट बात करते हुए एक बात तो ये निकली कि गुप्ता जी उनके जी में जो आता है वही करते हैं। एक बार आना चाहिए।
दुनिया की कोई ताकत मुझे अपनी जगह से हटा नहीं सकती भाई, ये तो निश्चित बात है।
अब अब बात ये आती है तो इससे बहुत सारी दिक्कतें भी आती होगी पारिवारिक, कि ये क्या है।
आती है, आती है, सब तरह की आती।
दोस्त भी कहते होंगे अनिल यार ये एक बार ठान लिए तो ठान लिए, परिवार में भी कुछ होता होगा, तो कैसे कैसे इस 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 सब चीजों से आ,
मेरी पत्नी साधना है, जिसका मेरे को बहुत बड़ा सहयोग है, इसके बावजूद कि उसके स्वास्थ्य में कुछ कमी आई है पिछले सालों में, वो चल नहीं पाती ठीक से, लेकिन उसकी जो जीजीविषा है बड़ी ज़िंदा है, उसकी जो ज़िंदगी को जीने का तरीका है बड़ा ताकतवर है। आज तक उसने कभी शिकायत नहीं कि ये बात क्या, अरे मेरे से ये नहीं हो रहा है, मेरे से वो नहीं हो रहा है। वो अपनी ज़िंदगी को आप आधा समय लगाती है सृष्टि संस्था में, हिंदी में एक पत्रिका निकालते हैं, सूझबूझ उसका संपादन करती है, हमारा कोई ज्ञान कोश है उसको ठीक करती है, सुबह अपने व्यायाम करना जो भी ज़रूरी है, और सात्विकता के साथ। मैं कितनी बार विदेशों जा विदेश जाता हूँ, कभी भी ना कोई ना कोई ना मीटिंग में, कॉन्फ्रेंस में, आज तक कभी कुछ लाया नहीं वहाँ से, मैं एक भी चीज़ उनके लिए खरीद कर नहीं लाया आज तक, क्योंकि उनको कोई अपेक्षा नहीं, जो देश में मिलता है उसे काम चलता है।
लेकिन कहीं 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 लगता है कि इस इस आपकी आपकी भी जिजीविषा है नई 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 चीज जानने की, लोगों तक उस नई चीज को पहुंचाने की, उसमें कहीं आप कहीं आप कहीं आप अपने खुद के पर्सनल लाइफ के साथ कुछ इनजस्टिस कर रहे हो।
देखिए ऐसा है कि हम कई मोर्चों पर लड़ाई करते हैं और सब मोर्चों पर हम जीत जाएं ऐसा तो संभव नहीं होता है। तो कुछ ऐसे मोर्चे जहां पर सामाजिक सुख के लिए जीतना जरूरी है, तो कुछ व्यक्तिगत मोर्चों पर हारने के लिए व्यक्ति को तैयार रहना चाहिए। मैंने 25 साल पहले निर्णय लिया कि मैं कोई भी ओहदा स्वीकार नहीं करूंगा IIM के अंदर जहां पढ़ाता हूं, जहां बैठे हम लोग, मैंने नहीं स्वीकार किया। मुझे कोई यश की इच्छा नहीं, कोई पद की लालसा नहीं। ये मान के चला मैं कि यार जो सुख सेवा का है, जो लोगों से जुड़ने का है, जो सीखने का सुख है, उससे बड़ा सुख तो कोई होता नहीं, वो सुख मुझसे कोई ले नहीं सकता।
कई लोगों के आदर्श Anil Gupta है, Anil Gupta के आदर्श कौन है?
मेरे आदर्श हैं वो लोग जिनसे मैंने सीखा, चाहे वो अमृत भाई हैं पिखौर के, चाहे करीम भाई हैं बीरमपुर के। बहुत सारे लोग शोध यात्राओं में हमारे साथ चलते हैं अपने खर्चे से। हम लोग जब जाते हैं, अभी मणिपुर गए ना, तीन दिन जाने में लगते हैं, तीन दिन आने में लगते हैं, पाँच दिन वहाँ रहे, अपने खर्चे से जाना। आजकल लोग शादी ब्याहों में एक दिन के लिए नहीं आते। क्यों आते हैं इतने सारे लोग अपने खर्चे से? क्यों? पूरे देश में हर गर्मी में हर सर्दी में बस्तर में चलते हैं मेरे साथ वो, जहाँ पर कुछ भरोसा नहीं जिंदगी का, किस समय कहाँ विस्फोट हो जाए। क्यों चलते हैं? क्यों मिजोरम चलते हैं मेरे साथ यहाँ से? तो मुझे लगता है कि समाज में मैंने तो जो काम किया, मेरे पास तो साधन है, शिक्षा है, औहदा है, जानकारी है, कोई बड़ा काम नहीं है जो मैंने किया। लेकिन गांव के लोग, बच्चे, विद्यार्थी, अभी एक बच्चा है हिरणमय, आपको आप जानते हैं उसको, डेढ़ लाख अनुभव साढ़े तीन लाख बच्चों के, इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स के इकट्ठे कर लिए। जीटीयू के वाइस चांसलर साहब अग्रवाल साहब हैं, उनसे बात करी कि सर ये बच्चे जो हैं ऐसा काम क्यों ना करें जो पहले किसी ने ना किया हो। सही बात है, कैसे ना कैसे पता चलेगा उनको पहले क्या हुआ है। हाँ सर हम इकट्ठे करते हैं। पूरे देश से पाँच सौ संस्थाओं से डेढ़ लाख प्रोजेक्ट का डेटाबेस बना बन गया टेकपीडिया डॉट इन सृष्टि के अंदर। अब कोई बच्चा हमारे देश का वो काम कर लेगा क्या जो पहले हो चुका है? नहीं करने देंगे उसको हम।
देश की मौलिकता बढ़ गई। और जो इंडस्ट्री हमारी छोटी छोटी है वो आर एन डी कहाँ से करेगी, वो कहाँ से शोध करेगी, उनकी समस्याओं पर हमारे विद्यार्थी काम करेंगे।
गुप्ता जी।
तो ये जो सुख है इन सेतुओं को बनाने का, इन पुलों को बनाने का, ये बड़ा सुख है भाई।
जी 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 मतलब ये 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 सुख जीवन में सबसे ज्यादा, मुझे मालूम है कि आप इस सवाल का जवाब या तो नहीं देंगे या तो आप कहेंगे कि वो मैं इससे परे हूं, फिर भी फिर भी जीवन में सबसे ज्यादा निराशा कब हुई थी? कोई एक मोमेंट या कोई एक इंसिडेंट हुआ होगा जहां लगा होगा कि ये मेरे साथ क्यों?
<laughs> आ, निराशा होती है, निराशा होती है जब देखता हूँ कि एक लाख सत्तर हज़ार अनुभव हमने इकट्ठे किए पूरे देश से, और जो साधन हमारे पास हैं वो विज्ञान और तकनीक के जो साधन हैं उसका एक प्रतिशत भी नहीं है। यानी कि इस देश की साठ प्रतिशत जनता का मानस जो हमने पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ जिलों से इकट्ठा किया सृजनशीलता का, उसको अगर आज हम बंद कर दें काम सारा तो दो सौ साल लगेंगे कम से कम उनके साथ न्याय करने में, दो सौ साल। और मैं मानता हूँ कि मुझे अभी पचास से साठ साल जीने की इच्छा है अभी और, तो इसलिए तो इसलिए मुझे कोई मुझे अभी कोई परेशानी नहीं है, मुझे कोई जल्दीबाजी भी नहीं है, मतलब मैं ठान लेता हूँ तो फिर शायद कुछ हो ही जाएगा।
नहीं, आप जिएंगे, उससे भी ज्यादा, उससे भी ज्यादा जिएंगे।
लेकिन मैं चाहता हूँ मेरे जीवन काल में ये देश इतना तो समझ ले कि यार साधनों का इस्तेमाल अगर हम आम लोगों के विचारों को बढ़ाने में नहीं लगाएंगे तो ये समाज समाहित कैसे बनेगा? इंक्लूसिव इनोवेशन की जो बात करते हैं वो होगी कैसे? गांव-गांव में लोग उद्यम लगाएं, जगह-जगह पर अपने विचारों से आगे समाज बढ़ेगा तो इस देश में जो अकर्मण्यता है, जो आलस्य है, जो समस्याओं के साथ जीने की आदत पड़ गई है, सबसे बड़े गुनाह हमने जो किया, मेरे और आपकी पीढ़ी ने किया, आपने भी किया, मैंने तो ज़रूर किया ये गुनाह। हम लोग को मालूम थी ये समस्या है। आपने मोची से जूते ठीक कराए कभी कभी कभी? मोची एक लोहे का तिकोन होता है ना उसके पास, उस तिकोन पे जूता रखता है और आपकी मरम्मत करता है जूते की। वो तिकोन जब बना था जब जूता चमड़े का था और उसमें कीलें लगती थी, कीलों को ठोकने के लिए वो उसने तिकोन बनाया था। आज तो जूतों में कीलें लगती नहीं है, जूते तो अलग मटेरियल के बनने लग गए, उसमें उसमें गोंद लगती है जोड़ने के लिए। उसके लिए हमने कोई जोड़ने का क्लैंप जैसा कोई औजार नहीं बनाया। अब जब वो मोची को मैं देखता हूँ कि इस देश में एक स्पेस रॉकेट दस सैटेलाइट को छोड़ने की क्षमता रखता है हमारे यहाँ, पांच विदेश के बने हुए, पांच हमारे। चंद्रयान बना, सबसे कम खर्च में चांद के ऊपर रॉकेट पहुंचाने की ताकत हमारे देश में है। तो विज्ञान और तकनीकी क्षेत्र में देश ने बहुत तरक्की की है, लेकिन उस मोची का औजार नहीं बदल पाए हम लोग। धान चावल जो खाते हैं, चावल को रोपने के लिए माँ, जो माँ है हमारी बहन है, कमर तोड़ कमर झुकाकर चावल लगाती है ना, धान लगाती है, रोपती है, उसके लिए कोई यंत्र नहीं बना पाए। आज भी जो चाय आप पीते हैं, चाय की जो पत्तियां झाड़ी से इकट्ठी करती है बहन, इकट्ठी करके ऐसे ले जाती है पीछे हाथ। आप ज़रा ऐसे करो पंद्रह बार तो आपके हाथ में दर्द होगा भाई।
वो करती है ढाई हज़ार बार दिन में। दर्द होता होगा ना उसकी कौनी में, उसके कंधे में, उसके दर्द को कम नहीं किया हमने। तो ये जो समस्याएं हमको मालूम थी, हम उनके साथ जीना सीख गए। नई पीढ़ी जो है, चाहे वो बच्चे हों चाहे विद्यार्थी हों, सबसे बड़ी उम्मीद की बात, सबसे मैं आपने निराशा की बात की, मैं आशा की बात करता हूँ। मुझे सबसे बड़ी आशा दिखती है उन बच्चों में, छोटे छोटे बच्चे, दो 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 दूसरी क्लास के, पहली क्लास के, उनको डॉक्टर कलाम साहब अवार्ड देते हैं और हमारे राष्ट्रपति उनका सम्मान करेंगे सात मार्च को राष्ट्रपति भवन में। कौन सा देश है इस दुनिया में जहां राष्ट्रपति स्वयं राष्ट्रपति के राष्ट्रपति भवन के प्रांगण में आम लोगों को सम्मान देते हैं? ऐसा कोई देश नहीं है। तो मतलब मुझे आशा है कि अब कुछ बदल रहा है समाज।
अंतिम सवाल, अंतिम सवाल, शोध यात्रा एक ऐसी शोध आप लोगों के सामने लाते हो, हिंदुस्तान के सामने लाते हो, दुनिया के सामने लाते हो, जो कि ऐसी पड़ी हुई थी जो आज तक बाहर नहीं आई थी, और वो आने से कई समस्याएं सुलझ सकती है। कई बार ऐसा भी हुआ होगा कि इस शोध जो भी आप करते हो उसके लिए, वो रोकने के लिए कई मूड़ीपतियों ने आपको रोका भी होगा। कई बार हुआ है क्या कि ये आने से हमारे चालू ट्रेडिशनल धंधे पे इफेक्ट हो सकता है?
इतना ज़रूर कहूँगा कि अभी जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, कुछ बहुत कम कंपनियां ऐसी हैं जिनको रुचि आ रही है इस सूझबूझ को आगे बढ़ाने में। टाटा ने अभी, टाटा की एक कंपनी एग्रिको, उन्होंने हमारे साथ समझौता किया। एक विश्वकर्मा है, रोहनलाल विश्वकर्मा, वो गन्ने की आँख को निकालने की मशीन बनाई उसने, ताकि पूरे गन्ने का टुकड़ा ना बोए खेत में, सिर्फ उसकी आँख बो दें तो कम खर्च में हो जाएगा काम। बाकी गन्ने का जूस निकाल लो, अपना रस निकाल लो, और उसको दवाई से ट्रीट करना है, उसको पानी गर्म पानी से करना है, नमक डाल के, तो वो सब कर सकते हैं आराम से। तो क्विंटल की बजाय कुल किलोग्राम में जीत बीज अपना काम हो जाएगा। अब वो मशीन कितनी बना पाता, पचास साठ बना लेता था, बेच लेता था। अब ये कंपनी उसको पूरे देश में बेचेगी। तो ऐसा अब शुरू हुआ है।
नहीं, मतलब ऐसा कभी ऐसा
लेकिन रोकने के लिए, रोकने के लिए तो किसी कोई कैसे ताकत करेगा, कैसे रोकेगा, हमको नहीं, रोक तो कोई सकता नहीं हमको। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि जैसे अब कोई हमने कीटनाशक दवाई बनाई, कोई और दवाइयाँ बनाई खाल के चर्म रोगों के लिए, अब उनको फैलाने के लिए जो व्यवस्था चाहिए वो अभी हमारे पास तो नहीं है। लेकिन उसके लिए अगर कोई रास्ता बने जिसमें हमारे गांव के जो युवक युवतियां हैं वही उसके बच्चा उसका बेचें, उसको धंधा बनाएं।
अंतिम सवाल, अंतिम सवाल, अंतिम सवाल, अंतिम सवाल और बिल्कुल आखिरी सवाल। आ, मजे वाली बात है, इंटरेस्ट का काम कर रहे हैं, फिर भी रिलैक्सेशन के लिए म्यूजिक या कोई ऐसी चीज जो आपको पसंद हो, किससे रिलैक्स होते हैं Anil Gupta जी इतने टाइट स्केड्यूल से?
संगीत सुनता हूँ, कभी कभी चित्रकारी करता हूँ, और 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 कविताएं लिखता हूँ।
किसका किसका संगीत अच्छा लगता है?
हर हर हर
एक कविता अंतिम अंतिम अंतिम, बस वही अंतिम पड़ाव में एक, एक आपकी कविता खुद की रचना शॉर्ट में।
नहीं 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 नहीं, वो मैं अपने लिए लिखता हूँ केवल, सबके लिए नहीं लिखता हूँ। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर कहूँगा कि बहुत जज्बा है ज़माने में, कुछ तो होगा, कुछ तो बदलेगा।
इतने चैन से क्यों बैठा है, इतने इत्मीनान से क्यों बैठा है।
बहुत अच्छे, thank you very much Gupta સાહેબ. દર્શક મિત્રો, આ હતી ખાસ ચર્ચા અનિલ ગુપ્તાજી સાથેની. એક એવું વ્યક્તિત્વ કે જે સતત એક નક્કી કરી લીધું કે દુનિયાના ઘણા બધા પ્રોબ્લેમ્સ એવા છે કે જે સામાન્ય લોકો પાસે તે ઉકેલની સમજ છે અને આ સમજને જ લોકો સમક્ષ મૂકવાનો પ્રયાસ તેમણે કર્યો છે. વર્ષોથી ચાલુ રહેલી તેમની આ શોધયાત્રા, અને આ શોધયાત્રા સતત ચાલુ રહે, અનેકો વર્ષો સુધી ચાલુ રહે અને ઘણા બધા ક્ષેત્રોમાં તે વિકસે તેવી શુભકામના સાથે આ કાર્યક્રમ અહીંયા પૂરો કરીએ છીએ. ફરી મળીશું નેક્સ્ટ એપિસોડમાં એક નવા અતિથિ સાથે. ત્યાં સુધી રજા આપશો. નમસ્કાર.